हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं लकी और आप देख रहे हैं मेरा channel Lucky Creations. Forever twenty one पे सेवेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है, up to seventy percent off. तो एज यूजुअल मैंने शॉपिंग कर ली है और क्या क्या चीज़ें खरीदी है मैंने। जैसे मैं हमेशा कुछ पेयर में ही खरीदती हूँ, तो इस बार भी मैंने jeans एंड टॉप और हाँ jeans एंड टॉप he mostly उसका ही पेयर तैयार किया है और मैं आपको दिखाती हूँ सबसे पहली चीज़ मैंने क्या खरीदी है। सबसे पहली चीज़ है ये एक, एक्चुअली मेरे कुछ व्यूअर्स और कुछ सब्सक्राइबर्स की डिमांड थी कि आप फुल स्लीव के tops लेकर के आओ, क्योंकि अब थोड़े दिनों में विंटर्स आ जाएंगे, तो फुल स्लीव tops आप लेकर के आओ। तो मैंने मोस्टली कोशिश की है कि मैं फुल स्लीव टॉप ही ढूंढूं। तो ये जो है ये कोल्ड शोल्डर टॉप है। वैसे तो ये आप कोल्ड शोल्डर विंटर्स में नहीं पहन सकते, but maybe it's up to you. <laughs> ये फुल स्लीव टॉप है, ये ब्लैक कलर का, बिल्कुल ही इसकी फिटिंग बहुत अच्छी थी। साइज स्मॉल मंगाया मैंने इसका और ज, बस ये एक जेट ब्लैक टॉप है प्लेन और बस that's it. <laughs> ये फुल स्लीव है और ये इसका कोल्ड शोल्डर बहुत ही अच्छे फ्लो में बैठता है। मोस्टली मैंने कोल्ड शोल्डर्स देखा है ना कि काफी एंड पे जाके वो कट होता है, बट इसका कट बहुत प्यारा है और जब मैंने इसको पहना तो इसका लुक बहुत अच्छा आ रहा था just because of this cut. और ये आ, मतलब इसको क्रॉप टॉप नहीं कहेंगे, ये क्रॉप टॉप जैसा बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा नीचे तक है और होजियरी कॉटन मटेरियल है इसका और स्ट्रेचेबल मटेरियल है। और इसको आप होजियरी कॉटन है, इसको आप समर्स में भी पहन सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये कोई विंटर वेयर वाला टॉप है, बट अच्छी क्वालिटी का टॉप है। तो ये मेरा सबसे पहला परचेज हो गया। अब फ्रेंड्स मैं आती हूँ अपने दूसरे परचेज पे। दूसरा मैंने इसके साथ पेयर अप करने के लिए क्या लिया है, जैसे कि एक ब्लैक टॉप है तो मैंने उसके साथ एक ब्लैक कलर का jeans, एक्चुअली मैं काफी टाइम से ब्लैक jeans लेना चाह रही थी, तो ये एक ब्लैक कलर का jeans मुझे, जो कि इस पे पर्ल्स लगे हुए हैं, अगर मैं आपको क्लोज लुक दिखाती हूँ तो इसमें ये छोटे छोटे पर्ल्स लगे हुए हैं फ्रेंड्स। और ये एक क्रॉप jeans है और इसमें ये नीचे में ये डिजाइन बना हुआ है जिससे ये थोड़ा सा थोड़ा सा क्रॉप जैसा भी है और ये साइड से थोड़ा एडिशनल ये आपके हील्स के ऊपर आ जाएगा और ये पहनने के बाद काफी अच्छा लुक देता है। और काफी हाई राइज jeans है ये तीनों jeans जो भी मैंने मंगाई है इसमें, ये ऑलमोस्ट सारे के सारे हाई राइज हैं और पहनने के बाद इसका लुक काफी अच्छा आता है, फिटिंग अच्छी है, स्ट्रेचेबल फैब्रिक है और ये बीड्स लगे हुए हैं, लाइटली वॉश डेनिम है ये, बहुत ज्यादा भी वॉश नहीं है और डिस्ट्रेस भी थोड़ा ही सा है। ये यहाँ पे नीज पे थोड़ा सा कट है और फिर भी मुझे लगा पहनने के बाद ये इस jeans का लुक काफी अच्छा आ रहा था, काफी स्टाइलिश लग रहा था ये jeans इस टॉप के साथ पहनने में। और तो चलिए friends, moving on to my next item. Next क्या सेट परचेज किया मैंने, एक और full sleeve top, but this time ये थोड़ा सा वो क्रॉप टॉप जैसा है और पफ स्लीव है, क्योंकि पफ स्लीव का आजकल बहुत ज़्यादा फैशन है। और मुझे लगा कि ये काफ़ी बॉक्सी लुक वाला टॉप हो गया था, बट ये एक्चुअली मैंने ये मीडियम साइज में मंगाया क्योंकि मैं थोड़ी सी डाउटफुल थी अपने साइज को लेकर के, साइज चार्ट के अकॉर्डिंगली। तो मुझे लगा कि चलो मैं मीडियम मंगाती हूँ, बट फिट इसकी भी मुझे अच्छी लगी, बट ये थोड़ा सा लूज है। और ये पफ स्लीव है और क्रॉप टॉप है। इसकी लेंथ आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है, बट पहनने के बाद काफ़ी ही क्यूट सा लुक आ रहा था इसका। और इसका भी होजियरी कॉटन मटेरियल ही है, फिटिंग बहुत अच्छी है इस टॉप की, बहुत ही ब्राइट रेड सा रेड सा कलर है इसका। और ऑल ओवर ये टॉप मुझे बहुत क्यूट सा लगा। अब चलिए मैं बताती हूँ कि इसके साथ पेयरअप करने के लिए मैंने क्या लिया है। इसके साथ पेयरअप करने के लिए मैंने एक शॉर्ट्स लिया है जो कि थोड़ा सा डिस्ट्रेस लुक में है, और ये ब्लू कलर के शॉर्ट्स मैंने लिए हैं इसके साथ में। और प्राइसेस मैं मेंशन करना भूल गई हूँ फ्रेंड्स, बहुत सारे प्रोडक्ट्स का। एक्चुअली जो टॉप मैंने लिया था वो अराउंड थ्री फिफ्टी रुपीज़ का था, जो मैंने आपको फर्स्ट वन दिखाया ब्लैक वाला। और jeans मैंने अराउंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का लिया है। ये सेकेंड टॉप जो रेड वाला दिखाया मैंने आपको, वो मैंने लिया था अराउंड फाइव हंड्रेड का। और ये jeans मैंने अराउंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में लिया है ये शॉर्ट्स। तो जो भी प्राइसेस होंगी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक सारे प्रोडक्ट्स का मेंशन कर दूंगी, आप उसके अकॉर्डिंगली चेक कर लीजिएगा। अगर आपको कोई भी चीज़ में से पसंद आती है, आप लेने में इंटरेस्टेड हो, तो आप उस तरीके से इसको परचेज कर सकते हो। और ये मैंने मंगवाया, ये सत्ताईस वेस्ट में मंगवाया मैंने फ्रेंड्स। इसमें छब्बीस भी वेस्ट अवेलेबल था, सत्ताईस, अट्ठाईस, मतलब इसके ऑप्शंस थे काफी सारे। मोस्टली अदर ब्रांड्स पे अगर आप जाएंगे तो आपको छब्बीस मिलता है, फिर अट्ठाईस मिलता है, ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नहीं होता है, बट इसमें सत्ताईस का भी ऑप्शन था। तो मुझे लगा कि चलो ये अच्छा है, ये मैं ले सकती हूँ। और इसकी फिट बहुत अच्छी आई मुझे इस वाले शॉर्ट्स की। और एक्चुअली ये ना मतलब ऐसा भी हॉट पैंट जैसा लुक नहीं है इस शॉर्ट्स का। मुझे लगता है इसका जो इसकी जो लेंथ है ना वो बहुत ही परफेक्ट है आपकी डेली आउटगोइंग के लिए। कभी भी आपको बाहर जाना है, आसपास आने जाने के लिए, तो मोस्टली लोग हॉट पैंट्स प्रेफर नहीं करते और हर, हर समय jeans भी पहनना नहीं चाहते हैं, तो उसके लिए इस तरह के लेंथ वाले शॉर्ट्स बहुत ही कंफर्टेबल होते हैं। और पहनने के बाद इसका लुक काफी अच्छा आ रहा था और कलर भी इसका काफी ब्राइट सा अच्छा सा है और स्ट्रेचेबल फैब्रिक है इसका काफी। और ये भी हाई वेस्टेड है फ्रेंड्स, काफी अच्छा ही हाई राइज है, ऐसा नहीं है कि मतलब मिडिल वेस्ट नहीं कहेंगे इसको या मीडियम राइज नहीं कहेंगे, काफी ही हाई राइज था ये जब मैंने इसको पहना तो। मतलब एक नॉर्मल जो हाई वेस्टेड jeans होता है वैसा ये है, आप इसको हाई वेस्ट jeans कह सकते हैं। तो ये हो गया। इसके बैक साइड में टू पॉकेट्स हैं और फ्रंट में जो नॉर्मल पॉकेट्स होते हैं, और यहाँ पे यहाँ पे कट्स लगे हुए हैं इस जगह पे, इस जगह पे, और नीचे में भी थोड़ा सा डिस्ट्रेस वाला वो जो आजकल फैशन में है, मोस्टली लोग इस तरह की चीजें लेना पसंद करते हैं। तो मैंने भी एक ट्राई आउट किया कि चलो मैं भी एक लेके देखती हूँ। तो ये एक सेकेंड पेयर हो गया मेरा। और मैं आपको दिखाती हूँ थर्ड मैंने क्या लिया है। थर्ड मैंने ये एक वेलवेट का टॉप है जो कि रिब्ड पैटर्न में है। तो ये क्रॉप टॉप है और अगेन बेल स्लीव और पफ स्लीव एक्चुअली। और मुझे ये भी मुझे लगा फुल स्लीव लेना अच्छा रहेगा क्योंकि थोड़े दिनों में विंटर्स आ जाएंगे, तो इस तरह के tops बहुत अच्छे लगते हैं विंटर्स के टाइम पे। तो ये मैंने ले लिया एक, अभी से ही एडवांस में तैयारी है मेरी विंटर्स की। मैं बिल्कुल फैशनेबल दिख कर रहूंगी मिस विंटर्स में। <laughs> चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये वेलवेट का टॉप है और रिब्ड पैटर्न में है, तो थोड़ा सा स्ट्रेचेबल भी है। इसको भी मैंने मीडियम साइज में मंगवाया है और इसकी फिटिंग मुझे ये भी थोड़े से बॉक्सी लुक जैसा ही हो गया था, बट फिर भी मुझे पहनने के बाद ये बहुत ही क्यूट और बहुत ही अच्छा सा लगा। और क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी, इतना सॉफ्ट सा फैब्रिक है ना। और ये मुझे लगता है ये टॉप थोड़ा ऐसा है ना, थोड़ा थोड़ा मोटा है ये फैब्रिक्स का, तो इसको आप विंटर्स में ही मोस्टली पहनोगे, समर्स में आप नहीं पहन पाओगे इसको क्योंकि ये थोड़ा सा गर्म भी है। तो मुझे इसको पहनने के बाद लगा कि हाँ ये विंटर्स के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा as compare to summers. Summers में भी अगर आप किसी ऐसी जगह पे हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती है तो वैसी जगह पे आप इसको पहन सकते हो। तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और इसके साथ पेयरअप करने के लिए मैंने क्या लिया, इसके साथ पेयरअप करने के लिए मैंने ये jeans लिया है जिसके साथ पे Skirt attached है। मुझे इतना डिफरेंट अच्छा सा डिजाइन लगा ना ये फ्रेंड्स, तो मैंने बिल्कुल सोचा कि बस ये तो मुझे ले ही लेना है। और ये सिक्स हंड्रेड का मिला मुझे, तो मुझे लगा कि ये टॉप फाइव हंड्रेड का था और ये स्कर्ट स्कर्ट कम jeans जो भी कह सकते हैं इसको, ये अराउंड सिक्स हंड्रेड के लगभग का मुझे मिला। ये भी क्रॉप jeans है, नीचे में इसमें भी सेम पैटर्न बना हुआ है, बट ये लेंथ में मुझे थोड़ा सा लंबा हो गया, तो मुझे लगता है मुझे ये पैटर्न तो मुझे नहीं मिल पाएगा क्योंकि मुझे इसको नीचे से कट करवाना पड़ेगा। और ये मुझे काफी पहनने के बाद बहुत ही क्यूट सा लुक आ रहा था इसको उस टॉप के साथ पेयर अप करने पर। और बाई चांस अब अगर आप लोग मेरा वीडियो देखोगे जिसमें उसको, उसको मैंने पहना है, तो उसमें मैंने इसको एक बूट्स के साथ पेयरअप किया है जो बिल्कुल ही सेम उसी कलर के टॉप का है। और वो बूट्स अगर आपको सेम वही लुक क्रिएट करना हो फ्रेंड्स, तो उस बूट का भी मैं आपको बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वो मैंने काफ़ी टाइम पहले मिंत्रा से खरीदा था और अभी भी वो मिंत्रा पे अवेलेबल है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बूट है, विंटर्स में आपको बहुत काम आएगा और बहुत ही लुक भी लुक लुक भी उसका काफ़ी अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा लास्ट एंड फाइनल सेट, ये स्कर्ट कम jeans जो मैंने उस टॉप के साथ पेयरअप करने के लिए लिया है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरा ये कलेक्शन कैसा लगा जो मैंने फॉरएवर ट्वेंटी वन से शॉपिंग की है। और seventy percent up to seventy percent off चल रहा है। आप लोग जल्दी जल्दी विजिट करिए वेबसाइट पे और जाकर के ये सारी चीजें मैंने फॉरएवर ट्वेंटी वन के वेबसाइट से ही खरीदी है। और वहाँ पे बहुत सारे मोड ऑफ पेमेंट्स भी है, जैसे कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है, ऑनलाइन पेमेंट्स भी अवेलेबल है, तो आप जिस तरीके से पेमेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए मेरा कलेक्शन कैसा लगा।
और आपको इस कपड़ों से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए हो फ्रेंड्स तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मेरे और अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। और चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।